हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग Otg connect कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको Otg connect करना है, अगर आपके फ़ोन में Otg connect नहीं हो रहा है गाइस, Otg आप लोग लगा रहे हो, Otg में पेन ड्राइव, SSD card या मेमोरी कार्ड जो भी लगा रहे हो वो आपके फाइल मैनेजर पे शो नहीं हो रहे, मतलब आपके फ़ोन में जो है Otg connect नहीं हो रहे। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में Otg को कनेक्ट कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Otg connect करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडिशनल सेटिंग्स का, तो इस एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक Otg connection का ऑप्शन आएगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑफ है, Otg आपको लगाना है गाइस, लगाते ही ये ऑप्शन ऑन हो जाना चाहिए। अगर ये ऑन नहीं हो रहा है तो आपके फ़ोन में Otg connect नहीं होगा, ये ऑप्शन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। लेकिन अगर ऑन नहीं हो रहा है तो आप लोग इसको क्लिक करके भी ऑन कर सकते हो। जब आप लोग इसको क्लिक करके ऑन कर दोगे तो आपके फ़ोन में जो तुरंत Otg connect हो जाएगा, Otg जो वो शो होने लग जाएगा। ये ऑप्शन ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होने के कारण गाइस आपका फ़ोन में कुछ सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम हो सकते हैं, इसलिए ये ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होते, तो आपको इसको मैनुअली ऑन करना है, क्लिक करके ऑन करना है। अगर फिर भी Otg connect नहीं हो रहा है गाइस इसको ऑन करने के बाद भी, तो आपका Otg ख़राब हो सकता है गाइस। तो आप लोग एक दूसरा Otg से ट्राई कर सकते हो। दूसरा Otg से ट्राई करने के बाद आपका Otg जो वो कनेक्ट हो सकता है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में Otg connect कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।